आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोगों को Groww App पर अपनी SIP करनी है, मतलब सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लानिंग करनी है, तो आप लोग कैसे कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आप लोगों को डिटेल में step by step complete information दूंगा कि आप लोगों को कौन-कौन से प्रोसेस इसमें अपनाने होंगे कि आप लोग इसमें अपनी SIP कर लें। पर मैं आप लोगों को बता दूं, जिधर मैं SIP कर रहा हूं आप लोग उधर SIP मत करना। अगर आप लोगों को करनी है तो आप लोग अपनी रिसर्च खुद करना, लेकिन प्रोसेस सब में यही रहने वाला है SIP करने का। उससे पहले आप लोगों को Groww App पे अपना डीमेट अकाउंट बनाना होगा। अब डीमेट अकाउंट कैसे बनाना है उसकी मैंने कंप्लीट वीडियो बना के रख रखी है। आप लोग आई बटन पे क्लिक कर कर Groww App पे सबसे पहले अपना अकाउंट बना लें। देन उसके बाद इसमें SIP कैसे करनी है, Mutual Fund कैसे करना है, उसके बारे में मैं अब आप लोगों को Step by Step बता देता हूं। इसके अंदर आप लोग मात्र पांच सौ रुपए मंथली कर कर भी SIP कर सकते हैं। वैसे तो कहीं कहीं आपको सौ रुपए का भी ऑप्शन मिल जाएगा, लेकिन मैं तो आप लोगों को यही बोलूंगा कि पांच सौ रुपए की कम से कम SIP जरूर करना, ताकि वो लॉन्ग टर्म में आप लोगों को जरूर प्रॉफिट जनरेट करके दे सके।
तो दोस्तों जैसे आप लोग इस पर अपना अकाउंट बना लोगे, अकाउंट बनाने के बाद आप लोगों को कुछ इस तरीके का आइकन आपको आपकी स्क्रीन पे देखने को मिल रहा होगा। अब जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आप लोग Groww App के डैशबोर्ड पे आ जाओगे। उसके बाद आप लोगों ने जब अकाउंट बनाया होगा तो पिन बनाया होगा, वो same as it is pin आप लोगों को यहाँ पर डाल देना है। अब आप लोग Groww App के डैशबोर्ड पे आ चुके हैं। यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का डिस्प्ले देखने को मिल रहा होगा। अब मैं आप लोगों को Step by Step इसमें बताने वाला हूँ कि आपको अब क्या करना होगा जिससे आप लोग इसमें ईजिली अपनी SIP कर सकें। ठीक है, अब आप लोगों को सबसे पहले इसके अंदर Mutual Fund वाला जो ऑप्शन है वो उस पर क्लिक करना होगा। ये आपको यहाँ मिल जाएगा। जैसे आप लोग Mutual Fund वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे उसके बाद आप लोग ऊपर देख सकते हो आपको कुछ इस तरीके का आइकन दिखाई दे रहा होगा, स्टार्ट अ SIP। इसके अंदर अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको करना क्या होगा। सबसे पहले आपको स्टार्ट SIP पर क्लिक करना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर बहुत सारे प्रोग्राम जो इसके हैं वो सारे दिख जाएंगे। अब आपको अपने हिसाब से यहाँ पर अपना प्लान लेना है। प्लान लेने के लिए आप लोग देख सकते हो यहाँ पर सबसे ऊपर जो प्लान दिखा रहा है इसकी जो परसेंट है वो आपको दिखा रहा है 23.19 तीन साल की। ठीक है, अब मैं आपको इसके बारे में Step by Step बता देता हूँ कि इसके अंदर आपको क्या करना होगा। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर स्टार्ट SIP के लिए यहाँ पर आप लोगों को अमाउंट डालना होगा, कितने रुपए की इंस्टॉलमेंट आप कटवाना चाहते हैं। जैसे कि सपोज मैं यहाँ पाँच सौ रुपये की SIP करना चाहता हूँ या हज़ार रुपये की SIP करना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पर अपना हज़ार रुपये का अमाउंट लिख दिया। देन उसके बाद यहाँ आपको अब पूछेगा कि कौन सी डेट को आपको ये SIP क्लियर करवानी है। ठीक है, अब मेरे को इस पर क्लिक करना होगा। डेट मैं अपने हिसाब से इसमें आ, मतलब डिसाइड कर सकता हूँ। सपोज मैंने पंद्रह तारीख या सत्रह तारीख जो भी मैंने डिसाइड कर दी, बीस तारीख, बीस तारीख को अपडेट कर दिया। अब मेरे को यहाँ पर जब मैंने अकाउंट बनाया होगा, जो अकाउंट नंबर मैंने यहाँ पर अपना लिंक करा होगा वो अकाउंट नंबर यहाँ पर आपको इजीली शो हो जाएगा। ये वाले अकाउंट नंबर पे आपको क्लिक कर देना है, इस वाले अकाउंट पे। देन उसके बाद आप लोग नीचे स्टार्ट SIP पे क्लिक कर सकते हैं। स्टार्ट SIP पे क्लिक करोगे तो आप लोग कुछ इस तरीके के इंटरफेस पे आ जाओगे। अब आपके पास छः डिजिट का पिन आएगा, जो नंबर आप लोगों ने इससे लिंक कर रखा होगा जैसे कि ऊपर आ चुका है, ये पिन डालने के बाद कंफर्म पे क्लिक करोगे, ऑटोमेटिकली ये पिन ले लेगा। उसके बाद आप लोगों को कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपकी स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा। अब आपको डायरेक्टली ये गूगल पे की साइट पे लेके आ गया है। अब यहाँ आप इजीली अपनी एक हज़ार रुपये की पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद आप लोग सीधे सीधे इस इंटरफेस पे आ जाओगे। अब आप लोगों को ये जो आपने SIP करी होगी तो आपको ये शो कहाँ होगी, अब मैं आप लोगों को वो बता देता हूँ। आप लोग Mutual Fund पे जैसे क्लिक करोगे, Mutual Fund पर क्लिक करने के बाद आप लोग थोड़ा नीचे आओगे तो आप लोगों को कुछ इस तरीके का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। अब आप लोगों को मैं बताता हूँ ये शो कहाँ होगी, तो आप लोग देखोगे यहाँ होल्डिंग वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है। होल्डिंग में आप लोगों को जो भी आप शेयर खरीदोगे, जो भी आप SIP लोगे, जो भी आप Mutual Fund लोगे, वो सारी चीज़ें आप लोगों को आपकी होल्डिंग में शो हो जाती हैं। और ये होल्डिंग में जो शो होती हैं ये आपको दो से तीन वर्किंग डेज के अंदर शो होती हैं। ऐसा नहीं है कि आप लोगों ने अगर अभी किसी चीज़ में इन्वेस्टमेंट किया है तो आपको तुरंत की तुरंत ही शो हो जाएं। एक से दो दिन के अंदर ये आपको इधर आपकी होल्डिंग में शो हो जाती हैं। जैसे कि मैंने अभी ये शेयर को खरीदा था तो मेरे को वो यहाँ होल्डिंग में शो हो रहा है। तो इस तरीके से आप लोगों की भी जो भी इन्वेस्टमेंट होगी वो आपको यहाँ शो हो जाएगी। अब मैं Mutual Fund पर क्लिक करता हूँ, उसके बाद आप लोग देख सकते हो अगर आप लोगों को और रिसर्च करनी है और चीज़ें इसके अंदर एनालिसिस करनी है, देखनी है, तो आप लोग कहाँ से कर सकते हैं। इसके अंदर आप लोगों को यहाँ पर छः ऑप्शन मिलते हैं। पहला हाई रिटर्न वाला, दूसरा SIP विद पाँच सौ रुपये, मतलब ऐसा नहीं है कि आप लोगों को हज़ार रुपये ही जमा करने हैं, पाँच सौ रुपये की भी SIP आप इसके अंदर कर सकते हैं। टैक्स सेविंग, मतलब अगर आप लोगों को टैक्स सेविंग में इन्वेस्टमेंट करनी है तो वो भी आप लोग इजीली इसके अंदर कर सकते हैं। अगर आपको लार्ज कैप फंड में जैसे कि रिलायंस हो गया, टाटा मोटर हो गया, इनके अंदर इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप लोग लार्ज फंड पर कैप पे क्लिक कर सकते हैं। देन उसके बाद मिड कैप में, मतलब जो एक मतलब मीडियम लेवल की कंपनी है, मीडियम लेवल की फर्म है, उनके अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप मीडियम पे क्लिक कर सकते हैं। स्मॉल कैप मान लीजिए जिसके अंदर हाई रिस्क हाई गेन वाला फैसिलिटीज मिल सकती है, उसके अंदर क्लिक करना चाहते हैं तो आप स्मॉल कैप पे क्लिक कर सकते हैं। अब इसको स्मॉल कैप पे जैसे क्लिक करोगे उसके बाद आप लोगों को जितने भी यहाँ पर ये फंड्स हैं वो आप लोगों को आपकी स्क्रीन पर शो हो जाते हैं। अब आप लोग देखोगे यहाँ पर आप लोगों को तीन साल का जो इसका रिटर्न है वो आप लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। जैसे ये तीन साल का रिटर्न इसने 29.7% दिया है, इसने 29.62% दिया है। इसी टाइप से सारे इसके जो भी परसेंटेज हैं वो आप लोगों को यहाँ पर शो हो जाते हैं। देन उसके बाद अगर आप लोगों को यहाँ पर इसका और भी स्कोर चेक करना है पाँच साल का तो वो भी आप चेक कर सकते हैं। बैक करके आप लोग एक साल का इसका मतलब परसेंटेज रेशियो देखना चाहते हैं तो वो भी आप इजीली इसके अंदर देख सकते हैं। इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर आप लोगों को दो ऑप्शन मिल जाते हैं। दो ऑप्शन में आप लोगों को पहला मिलता है वन टाइम वाला ऑप्शन, दूसरा मिलता है आपको स्टार्ट SIP वाला। वन टाइम का मतलब होता है कि आप लोगों ने एक बार में ही दस हज़ार, बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार जितना भी अमाउंट है वो एक लाख में मतलब एक बार में इन्वेस्टमेंट कर दिया, तो वो होता है वन टाइम पेमेंट। देन उसके बाद बात कर लेते हैं S I start S I P की। तो स्टार्ट SIP में आप लोगों को इंस्टॉलमेंट में पेमेंट करनी है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में मैंने बता दिया था।
अब आप लोग अपना जो भी जिस भी फंड के अंदर अपने इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, यहाँ अपनी एनालिसिस कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग देखोगे कि एक महीने पहले इसका जो परसेंटेज था वो one minus one point five seven था। छः महीने पहले बात करी जाए तो इसने लास्ट छः महीने पे आपको बारह परसेंट तक का इंटरेस्ट रेट दिया है और पाँच साल की बात करी जाए तो इसने पाँच साल में, मतलब पिछले पाँच साल के अंदर पचास परसेंट तक का इंटरेस्ट आपको अर्न करके दिया है। अब थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ आप अपने फंड की साइज देख सकते हैं। इस फंड का जो साइज है वो है छब्बीस हज़ार छः सौ चौवालीस करोड़ रुपए। उसके बाद अगर रिटर्न रिटर्न इसका कैलकुलेटर करेंगे तो आप लोग रिटर्न कैलकुलेटर पे जाओगे तो यहाँ पर आप लोग अपना रिटर्न जो है वो कैलकुलेट कर सकते हो। अगर आप पाँच हज़ार मंथली SIP करते हो तो आप लोगों को यहाँ पर क्या क्या मिलने वाला है। अगर आप लोग यहाँ पर दस हज़ार रुपये की SIP करते हो वो आप लोग देख सकते हैं। जैसे कि सपोज मैं यहाँ पर दस हज़ार रुपये पर महीने की SIP के बारे में बताऊँ और एक साल तक आप लोग यहाँ इन्वेस्टमेंट करते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पर ये ऑलरेडी शो कर रखा है, आप देख सकते हो, आपकी स्क्रीन पे आ रहा होगा एक साल तक, तो आप लोग यहाँ पर टोटल जो इन्वेस्ट करोगे वो एक लाख बीस हज़ार करोगे और आप लोगों को यहाँ पर जो मिलेगा वो एक लाख सैंतालीस हज़ार रुपये मिल जाएंगे। मतलब आप लोगों को तेईस परसेंट तक का इंटरेस्ट रेट पिछले लास्ट एक साल में आपको मिल जाएगा। अब होल्डिंग की बात कर ली जाए तो इसके अंदर जो होल्डिंग कर रखी है वो रिलायंस ने कर रखी है, ये भी आप लोग अपनी स्टडी कर सकते हैं। जियो ने कर रखी है, आदित्य बिरला ने, S D H F C L ने, मतलब बड़ी बड़ी कंपनीज ने इसके अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट कर रखी है और ज़्यादातर जो कंपनी है वो रिलायंस इंडस्ट्रीज से रिलेटेड है, जैसे कि आप देख सकते हो। और अडानी पावर ने भी इसके अंदर अपनी शेयर होल्डिंग ले रखी है। देन उसके बाद थोड़ा सा बैक करेंगे, बैक करने के बाद आप लोग देख सकते हो रिटर्न एंड रैंकिंग पर क्लिक करें तो आप लोगों को यहाँ पर इसकी जो रिटर्न है वो भी आपको दिखाई दे जाएगी कि पिछले एक साल में, पिछले तीन साल में और पिछले पाँच साल में, और ओवरऑल की बात करी जाए तो बीस परसेंट तक का इसने इंटरेस्ट आप लोगों को दिया है। अब थोड़ा सा बैक करें तो आपको इससे रिलेटेड जो सिमिलर फंड होंगे, मतलब इससे मिलते जुलते जो जो ट्वेंटी नाइन थर्टी तक के इंटरेस्ट रेट दे रहे होंगे वो आप लोगों को आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाएंगे। अब आप लोग अपनी स्टडी इनमें खुद कर सकते हैं। देन उसके बाद थोड़ा सा और नीचे जाएंगे तो expense ratio, exit load and tax के बारे में भी इंफॉर्मेशन आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगी। थोड़ा सा और नीचे आएंगे तो फंड मैनेजमेंट के बारे में पता चल जाएगी कि इस फंड को चला कौन कौन रहा है और उसके बारे में भी अगर आप लोगों को डिटेल चाहिए, जैसे संजीव शर्मा है उनके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो ये क्या है, कहाँ से इन्होंने अपनी ग्रेजुएशन वगैरह किया, सब कुछ आपको लोगों को इस तरह इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि इससे पहले इनकी क्या वर्किंग थी, ये क्या वर्क करते थे, सब कुछ आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा। Fund house and investment object पर क्लिक करोगे तो आप लोगों को यहाँ पर fund house and investment object भी पता चल जाएंगे कि आप लोगों का जो ये मतलब जो फंड है ये पूरा ऑल ओवर India में चौंतीसवें नंबर पर है। देन उसके बाद इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्ट पर क्लिक करोगे और थोड़ा सा नीचे आओगे तो आप लोगों को अदर प्लान भी मिल जाएंगे। यहाँ पर other plan in the same fund, मतलब अदर प्लान इस सेम फंड के अंदर भी मिल जाते हैं। देन उसके बाद आप लोग थोड़ा सा नीचे आओगे तो आप लोगों को रिसेंटली व्यूड जो भी आपने अभी सर्च करा होगा वो आप लोगों को यहाँ शो हो जाता है। इस तरीके से आप लोग इजीली इसके अंदर अपनी SIP कर सकते हैं और Mutual Fund के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सेम प्रोसेस आप लोगों का रहेगा और सेम प्रोसेस ही इसके अंदर रहता है ये सारी चीज़ों को करने के लिए। तो आप लोग अपनी SIP या फिर Mutual Fund में डायरेक्टली इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और कुछ एक सौ दो दिन के अंदर आप लोग यहाँ डैशबोर्ड पर क्लिक करोगे उसके बाद आप लोगों को आपका जो भी investment होगा वो यहाँ शो हो जाएगा। जैसे कि अभी ये डैशबोर्ड पे शो हो रहा है, थोड़े दिनों बाद ये आपको अभी पोर्टफोलियो में शो होता है, फिर उसके बाद ये आपको डैशबोर्ड पे शो हो जाता है। इसी तरीके से आप लोग अपनी investment करके एंजॉय कर सकते हैं।
तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहता हूं।